Hello friends, all of you. Good morning. I am DHARMENDRA sir. Today discuss quadratic equation. Okay, तो आइए क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हम लोग अभी तक क्या-क्या स्टडी कर चुके हैं इसके बारे में थोड़ा मैं रिकॉल करता हूं। इसके बाद आफ्टर दिस हम लोग कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड से रिलेटेड पिछले वीडियो में जो कुछ सीखे थे आज उससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, तो मैंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आपको standard form and general form of the quadratic equation सिखा दिया हूं, एंड नेचर ऑफ रूट्स या सॉल्यूशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन मैंने आपको सिखाया हूं, इस कंसेप्ट को एक्सप्लेन किए हैं। And then solution of quadratic equation, तो सॉल्यूशन ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन में हमारे पास टोटल थ्री मेथड है, जिसमें से फर्स्ट मेथड था फैक्टराइजेशन मेथड, तो उस कंसेप्ट को हम ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं। एंड नेक्स्ट जो मेथड नंबर टू है वो है कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड। तो कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड में हम लोग इसको क्या बोलते हैं, आज प्रीवियस, आज के वीडियो में हमने आपको प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन कर दिए हैं कि उसके क्या-क्या एल्गोरिथम होता है, किस स्टेप पर आपको ध्यान रखना है, और उसमें मैंने आपको टोटल थ्री स्टेप बताया था कि पहला स्टेप था कि कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर को आपको यूनिटी बनाना है। अगर कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर वन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर वन नहीं है तो आपको यूनिटी बनाना है। सेकेंड पॉइंट हमने आपको बताया था कि जो आपको कांस्टेंट टर्म है उस कांस्टेंट टर्म को L H S, R H, L H S side में शिफ्ट करना है। एंड मैंने थर्ड पॉइंट आपको बताया था कि आपको मिडल टर्म जो होता है, middle term, middle term equal to one upon two coefficient of x का ब्रैकेट स्क्वायर करते हैं और उसको हम एल एच एस और आर एच एस साइड में ऐड करते हैं। तो ये आपको तीन पॉइंट था जो कि आपको ध्यान में रखना है। तो कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड में ये तीन कंसेप्ट होते हैं जो कि आपको हमेशा ध्यान में रखना है। और ये कंप्लीट, कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे अलेवन ट्वेल्थ और में तो यूज होता ही है, बाकी आपको ट्वेल्थ में जब आप कैलकुलेशन, अगर मैथ आपका स्ट्रीम होगा तो मैथ साइड से आप स्टडी करेंगे, जेईई मेंस की तैयारी करेंगे, तो अलेवेंथ या अलेवेंथ और ट्वेल्थ में इसका बहुत यूज होता है। तो अगर इस मेथड में आपको कहीं भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज मुझे कमेंट करके या मुझे मेरे पर्सनल व्हाट्सएप पर अपना डाउट पूछ सकते हैं या आप मुझे कॉलिंग कर सकते हैं। प्लीज प्लीज प्लीज, मैं आपको तीन बार प्लीज बोल रहा हूं क्योंकि ये मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो आइए हम लोग इस मेथड से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं। तो मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको मैंने सिर्फ एक, एक या दो क्वेश्चन सॉल्व किए थे, लेकिन आज हम इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके स्टूडेंट, तो आइए हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो मेरा है कि solve the, solve the following quadratic equation by completing the square method. तो हमें कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड से अभी हमने दो क्वेश्चन लिया है, question number one and question number two है। तो क्वेश्चन नंबर वन है कि five x square minus six x minus two equal to zero and question number जो टू है x square minus in bracket root three plus one bracket close x अब plus root three equal to zero. Okay, तो आइए हम पहले फर्स्ट क्वेश्चन एक्सप्लेन करते हैं। First of all explain the first question and then after then question number two. Okay, तो हमने यहाँ पर सोल्यूशन लिखता हूँ। Solution, solution question number one है five x square minus six x minus two equal to zero. Okay, तो ये क्वेश्चन नंबर वन मैंने लिख दिया, तो हमारे पास आ गया या दिस इंप्लाई, फिर से लिख देता हूं five x square minus six x minus two equal to zero. Okay, अब मैंने बताया था कि फर्स्ट पॉइंट मैंने बोला था कि पहले तो इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लेंगे, तो ये ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में है। गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे तो ये ऑलरेडी स्टैंडर्ड फॉर्म में दिया हुआ है। अगर नहीं दिया होता, कुछ टर्म एल एच एस कुछ टर्म आर एच एस में होते, तो R H S must be zero. R H S वाले टर्म को हम कहाँ शिफ्ट कर लेते हैं, एल एच एस साइड में, और R H S must be zero, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट होता। सेकेंड पॉइंट आपको ध्यान देना है कि हमें coefficient of x square must be क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। लेकिन here coefficient of x square क्या है, फाइव है। तो मैंने आपको बताया था कि जो कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का है उसी से हम L H S R H S को डिवाइड कर देंगे, तो कोफिशिएंट एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। अगर हम एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यहाँ फाइव है, अगर हम L H S R H S को फाइव से डिवाइड कर देंगे तो five x square upon five, five से फाइव कैंसिल होकर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन होगा। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि जो आपके पास एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन नहीं है और वन से ज्यादा, मोर देन वन है, वन से ज्यादा नंबर है, तो जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट दिया है ना उसी से इंटायर इक्वेशन को डिवाइड कर दीजिए। बस बस एक कंसेप्ट आपके दिमाग में होना चाहिए। ओके, तो आइए तो हम लिखूंगा डिवाइडिंग, Dividing by five on both side, dividing, dividing by five on both side, on both side, the dividing by five on both side, the dividing by five on both side, we get, we get, okay. तो अगर हम फाइव से इसको डिवाइड कर दें, dividing by five on both side we get, तो आपके पास कैसा दिखेगा, तो हम लिखेंगे this imply five x square upon five minus six x upon five minus two upon five equal to zero upon five. Okay, या दिस इम्प्लाई, दिस इम्प्लाई, अब देखिए फाइव डिवाइडेड बाई फाइव कैंसिल होकर वन हो जाएगा, तो हम लिख सकते हैं x square minus six upon five x minus two upon five equal to zero upon five. Zero upon five कितना हो गया, जीरो। तो दिस इम्प्लाई, अब मैंने क्या बोला था कि कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म को हम कहाँ शिफ्ट करेंगे, आर एच एस साइड में। तो देखिए ये एक्स है, इसके साथ तो वेरिएबल है, लेकिन ये माइनस टू अपॉन फाइव क्या है, इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है, तो इसे हम कांस्टेंट टर्म बोलते हैं। इसको कहाँ शिफ्ट करेंगे, आर एच एस साइड में। ओके, तो हम लिख सकते हैं x square minus six upon five x equal to two upon five. यहां तक कोई आपको प्रॉब्लम है? नो प्रॉब्लम। ओके, अब हमने बताया था कि मिडल टर्म निकालना, तो मिडल टर्म इक्वल टू क्या होता है, middle term equal to one upon two coefficient of x का ब्रैकेट स्क्वायर। तो यहां लिखेंगे middle term, middle term equal to one upon two coefficient, coefficient of x का ब्रैकेट स्क्वायर। ओके, तो हम लिख सकते हैं this imply middle term, middle term equal to in bracket one upon two, one upon two, coefficient of x is what, coefficient of x is minus five minus six upon five. तो विथ साइन लिखेंगे तो minus into minus six upon five का ब्रैकेट स्क्वायर। अगर सिंप्लीफाई हो रहा है तो आप सिंप्लीफाई कर लीजिए, तो यहां से सिंप्लीफाई करके हम लिख दिया थ्री। ओके, तो यहां पर हो गया this imply middle term, Middle term equal to minus three upon five का bracket square equal to nine upon twenty five. यहां तक तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। मिडल टर्म निकाल लेंगे तो क्या माइनस थ्री अपॉन फाइव का ब्रैकेट स्क्वायर, अगर इवन नंबर पावर में होता है तो अगर माइनस साइन होता है तो कन्वर्टर कर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, पॉजिटिव साइन में। ये तो आपको कंसेप्ट पता है। और थ्री का स्क्वायर नाइन होता है और फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। ओके, तो यहां तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हमने बोले थे कि जो मिडल टर्म आएगा, जो मिडल टर्म हम फाइंड कर लेंगे तो उसको एल एच एस और आर एच एस में ऐड करेंगे। क्या करेंगे, ऐड करेंगे। क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो मिडल टर्म को, middle term equal to nine upon twenty five को हम क्या करेंगे, एल एच एस और आर एच एस में ऐड करेंगे। तो स्टेप नंबर वो थर्ड था, तो दिस इंप्लाई, तो दिस इंप्लाई क्या लिख सकते हैं, x square minus six upon five x plus, plus क्या करेंगे, nine upon nine upon twenty five equal to two upon five plus nine upon twenty five. हो गया, यहां तक तो आपको समझ में आ गया। फिर लिखेंगे दिस इंप्लाई, अब इसे परफेक्ट स्क्वायर के टर्म, परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश करेंगे। तो कैसे बनाएंगे, तो देखिए ये हमारा एक्स स्क्वायर हो गया minus six upon five x plus b, a हमारा बी बनेगा, एक्स स्क्वायर तो इसको a square plus b square, अब प्लस बीच में माइनस टू ए बी या प्लस टू ए बी होता है मिडल टर्म में। तो अगर हमें एक्स स्क्वायर इधर दिख रहा है, लास्ट टर्म बी स्क्वायर दिख रहा है कि इसको बी स्क्वायर बना सकते हैं, x square a a means x square, और बी स्क्वायर की जगह पर इसको हम बी स्क्वायर के फॉर्म में बना सकते हैं। इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री अपॉन फाइव का ब्रैकेट स्क्वायर हो जाएगा। तो ए भी परफेक्ट स्क्वायर है और नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव को हम परफेक्ट स्क्वायर के फॉर्म में लिख सकते हैं। हमें क्या अरेंज करना है, मिडल टर्म को। मिडल टर्म में क्या होना चाहिए, two a b minus two a b या प्लस टू ए बी, यही होता है ना। ए प्लस बी का bracket square equal to a square plus two a b plus b square, और ए माइनस बी का ब्रैकेट स्क्वायर इक्वल टू होता है a square minus two a b plus b square. तो या तो प्लस के फॉर्म में परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे या तो माइनस के, माइनस के टर्म में परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, दो ही में हम परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं, राइट। तो अगर हम इसको अरेंज करेंगे तो x square minus two a b, तो हम सिक्स को ब्रेक कर सकते हैं, सिक्स को ब्रेक कर सकते हैं ना। सिक्स को क्या लिख सकते हैं, टू इंटू थ्री, तो यहां लिख सकते हैं two into three upon five x plus three upon five का bracket square equal to five और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम कितना होगा, ट्वेंटी फाइव, ये तो आपको पता होगा। तो यहां हम लिख दिया ट्वेंटी फाइव।
ओके, अब यहाँ पर 25 होगा तो इसको 25 करने के लिए ऊपर नीचे कितने के मल्टीप्लाई करेंगे, 5 का, तो ये कितना हो गया 10 और प्लस 9। यहाँ तक तो आपको कोई समझने में प्रॉब्लम नहीं आया होगा, यहाँ तक तो आप समझ लिए होंगे। तो यहाँ तो अब देखिए x square minus two a, a के जगह पर एक्स हो गया, बी के क्या three upon five plus three upon five का ब्रैकेट स्क्वायर, तो a square minus two a b plus b square means this imply x square minus two into three upon five x plus three upon five का ब्रैकेट स्क्वायर इक्वल टू, आगे वाले टर्म को हम अरेंज कर लेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो इस वाले टर्म को, दिस टर्म को हम क्या लिख सकते हैं, दिस इंप्लाई एक्स माइनस, यहाँ माइनस साइन है तो माइनस का आएगा, x minus three upon five का ब्रैकेट स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, ten plus nine, ten plus nine nineteen, तो ये हो गया नाइनटीन अपॉन ट्वेंटी फाइव। यहाँ तक तो आपको कोई समझने में प्रॉब्लम नहीं आया होगा, ये, ये फर्स्ट स्टेप से लेकर यहाँ तक तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम आते हैं, हमने बताया था कि अगर एलएचएस साइड में स्क्वायर दिया है और जब ये स्क्वायर कन्वर्ट होगा आरएचएस साइड में जाएगा तो क्या होता है, तो उसका सा-, उसके इधर स्क्वायर है आरएचएस में जाएगा तो स्क्वायर रूट में कन्वर्ट होता है। किस में कन्वर्ट होता है, स्क्वायर रूट में। अगर इधर स्क्वायर है, अगर इधर से आरएचएस से एलएचएस से आरएचएस साइड में जाएगा तो स्क्वायर रूट में कन्वर्ट होगा। तो हम लिख सकते हैं कि this imply x minus three upon five equal to plus minus root under nineteen upon twenty five. Okay, या हम लिख सकते हैं, या इस टर्म को हम उधर ट्रांसफर कर सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं therefore x equal to three upon five plus minus root under nineteen upon twenty five. तो यहाँ तक आपको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा कि कैसे फर्स्ट स्टेप से लेके ये मैक्सिमम लास्ट स्टेप ही आ गया है। ओके, तो यहाँ तक से आप अच्छे से नोटबुक अपना नोटबुक में, इस फेयर नोटबुक में नोट करिएगा इस क्वेश्चन को, एंड इसको अच्छे तरीका से हर स्टेप को ध्यान में रखते हुए और इस कंसेप्ट को क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है further application of higher education के लिए। Higher education point of view से भी आप कोई, कोई इंजीनियरिंग भी करना चाहेगा उसमें भी कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड यूज होता है। तो इस बात को ध्यान में रखकर इसे बार-बार प्रैक्टिस करेंगे और कुछ भी डाउट होगा तो मुझे पर्सनली व्हाट्सअप कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ तक मैंने लिख दिया, अभी इसका आंसर निकालना है तो मैं इस पॉइंट को, इधर वाले पॉइंट को रफ करूँगा और मैं आंसर निकाल को आपको दिखाऊँगा। ओके, तो आइए इसे रफ करता हूँ मैं।
तो therefore, therefore x equal to three upon five plus minus root under nineteen upon twenty five. तो आपको देखिए ये 25 परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं, 5 का स्क्वायर होता है, तो इसको लिख सकते हैं therefore x equal to three upon five plus minus root under nineteen upon five. Okay, अब हम यहाँ पर दो केस लेंगे। फर्स्ट केस में क्या करेंगे, पॉजिटिव साइन लेंगे, और सेकेंड केस में क्या करेंगे, निगेटिव साइन लिखें। तो अगर हम लिखा case one, case one taking क्या पॉजिटिव साइन, तो therefore x equal to three upon five plus root under nineteen upon five. हमने किस साइन के लिए सॉल्व किया है, पॉजिटिव साइन के लिए, तो यहाँ से हो गया therefore x equal to three plus root under nineteen upon five, क्योंकि दोनों का डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, इसका भी थ्री अपॉन फाइव इसका भी डिनोमिनेटर है और इसका भी डिनोमिनेटर सेम है, तो विथ साइन हम ऐड कर लेंगे। ओके, तो x equal to three plus root under nineteen upon five आया। सेकेंड केस हम निगेटिव साइन के लिए बात करेंगे, तो यहाँ लिखेंगे case number two, case number two क्या हो गया, therefore x equal to three upon five minus root under nineteen upon five. ना, मैंने माइनस साइन के लिए सॉल्व कर लिया, तो देयरफॉर यहाँ पर भी क्या है, दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो हम बोल सकते हैं therefore x equal to three minus root under nineteen upon five. तो अगर हम इसका सोल्यूशन लिखेंगे कि देयरफॉर एक्स इक्वल टू क्या आया, three plus root under nineteen upon five, first root आया, और second root three minus root under nineteen upon five. तो इस तरह से हमारे पास x के लिए कितने रूट आ गए, दो रूट आ गए। कितने रूट आए, दो रूट आए। तो हमारा x के दो सॉल्यूशन आया, फर्स्ट आया x three plus root under nineteen upon five and second आया three minus root under nineteen upon five. दोस्तों तो यहाँ तक हमने आपको क्वेश्चन नंबर फर्स्ट एक्सप्लेन किया। आप वीडियो को सीरियस देखिए, इसमें कोई भी डाउट हो तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो आ, अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर टू है, मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा। तो आइए क्वेश्चन नंबर टू क्या है और आप इसको अपने नोटबुक में अच्छे तरीका से नोट कर लीजिएगा। ओके, तब हम क्वेश्चन नंबर टू एक्सप्लेन करने जा रहे हैं।
तो क्वेश्चन नंबर टू है कि फर्स्ट क्वेश्चन मैंने एक्सप्लेन कर दिया, क्वेश्चन नंबर टू है, तो आइए सोल्यूशन लिखता हूं। सोल्यूशन, सोल्यूशन, ओके। तो हमारे पास x square minus in bracket three plus one x plus root three equal to zero, right. अब हम क्या कर सकते हैं कि यहां पर देखें, in this quadratic equation x square का कोफिशिएंट क्या है, वन है। यहां पर कोई डिवीजन करने का हमें प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ डिवीजन करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऑलरेडी क्या है, वन है। ओके, तो आप डायरेक्ट हम सेकेंड स्टेप पर जा सकते हैं। और फर्स्ट स्टेप थोड़ा ये फर्स्ट स्टेप बोला, बोला था मैंने कि स्टैंडर्ड फॉर्म में होना चाहिए, ऑलरेडी ये स्टैंडर्ड फॉर्म में है। कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर का coefficient of x square one already है, तो हम आगे इसे प्रोसेस कर सकते हैं। ओके, तो अब आपको ये ध्यान देना है कि given quadratic equation standard form में है कि नहीं, तो आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख लीजिए, नहीं है तो फिर आपको सेकेंड पॉइंट आपको ध्यान में रखना है कि इसके एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट वन है कि नहीं, अगर वन है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, तो आइए तो हम लिख सकते हैं this imply x square minus in bracket root three plus one x plus root three equal to zero. अब हम क्या लिखेंगे, अब हम क्या करेंगे, अब मिडल टर्म निकालेंगे। नहीं, मिडल टर्म से पहले क्या करना था, हमें कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म को आरएचएस साइड में ट्रांसफर करना था। तो हम लिख सकते हैं this imply x square minus root under three plus one x equal to minus root three. Okay, एक कांस्टेंट टर्म है, हमने इसे किधर ट्रांसफर कर दिया, आरएचएस साइड में। तो किस चीज का साइन है यहाँ, प्लस के साइन है, और ये प्लस के साइन एलएचएस से आरएचएस साइड में जाएगा तो साइन चेंज होता है। मैंने ये पहले ही बता रहा हूं, पहले से ही एक्सप्लेन करते आता हूं कि जब भी कोई भी टर्म एलएचएस से आरएचएस में जाए और आरएचएस से एलएचएस साइड में आए तो उसका क्या होता है, साइन चेंज होता है। तो यहाँ पर प्लस रूट थ्री है और ये एलएचएस साइड में है, जब आरएचएस साइड में गया तो साइन चेंज हो गया, माइनस रूट थ्री हो गया। फिर उसके बाद मैंने आपको बोला था कि कौन, कौन, क्या निकालना हो, मिडल टर्म। तो मिडल टर्म इक्वल टू क्या होता है, middle term equal to one upon two coefficient of x square. अब बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, तो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है, minus in bracket root three plus one. Okay, root three, तो यहां लिखेंगे करली ब्रैकेट में minus माइनस बाहर into minus root three plus one bracket close and curly bracket का स्क्वायर लगा दिया। ओके, तो हमने क्या लिखा, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो minus root three plus one bracket close upon two curly bracket का स्क्वायर हमने लगा दिया। ओके, अब देखिए, अब हमारे पास ये माइनस है, इसका पावर क्या है, इवन नंबर है, टू है, तो ये ऑलरेडी किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, पॉजिटिव पावर इसका क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। तो हम इसको लिख सकते हैं रूट थ्री प्लस वन का ब्रैकेट स्क्वायर अपॉन टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर। ये तो आपको पता है ना, टू का स्क्वायर फोर हो गया डायरेक्ट। अब हम इसे ओपन करेंगे, क्या करेंगे, ओपन करेंगे। किस पर ओपन करेंगे, ए प्लस बी के ब्रैकेट स्क्वायर पर हम इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पर हो गया दिस इंप्लाई रूट थ्री का square a square plus two a b, तो two root three into one अब प्लस वन का स्क्वायर अपॉन फोर। ओके, या हम इसको लिख सकते हैं रूट थ्री का स्क्वायर थ्री अब plus two into root three into one two root three, तो प्लस टू रूट थ्री अब plus one upon four. Okay, तो यहाँ हो गया थ्री प्लस वन को ऐड करेंगे, थ्री प्लस वन कितना था, फोर, तो यहाँ पर आ गया आपका four plus two root three upon four. तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं कि टू कॉमन ले लेते हैं, तो टू कॉमन लेंगे तो two plus root three upon four, और यहाँ से कैंसिल हो गया तो मिडिल टर्म इक्वल टू आ गया, middle term equal to middle term equal to two plus root three upon two, two plus root three upon two. Okay, तो यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ओके, क्योंकि मिडिल टर्म निकाला हूं, थोड़ा सा इसमें हम लोग क्या किए हैं कि थोड़ा सा इसको अरेंज करके यहाँ तक मिडल टर्म निकाले हैं। ओके, अब हमारा क्या था, इस मिडल टर्म को एल एच एस और आर एच एस साइड में ऐड करना था, तो ऐड कर लेते हैं। तो हम लिखेंगे दिस इंप्लाई क्या है, x square x square minus in bracket root three plus one x और plus two plus root three upon two equal to minus root three और plus two plus root three upon two हो गया।
राइट। अब फिर हम क्या बोला था, हम इसका परफेक्ट स्क्वायर बनाएंगे, या तो a plus B का ब्रैकेट स्क्वायर या तो a minus B का ब्रैकेट स्क्वायर, दो टर्म है। तो यहाँ माइनस वाले ही टर्म बनेगा क्योंकि मिडल टर्म हमारा क्या है, माइनस में है, तो a minus B का ब्रैकेट स्क्वायर बनेगा। ओके, तो यहाँ एक्स स्क्वायर हो गया, इसको हमें क्या चाहिए, टू ए बी, अब plus two plus root three upon क्या है, टू है। तो इसको थोड़ा आपको सोचना पड़ेगा कि हम इसको कैसे लिख सकते हैं। ओके, तो इसको थोड़ा अरेंज करने के लिए आपको थोड़ा सोचना पड़ेगा। अब बताइए इसको कैसे हम लोग अरेंज कर सकते हैं। इसे अरेंज करने के लिए थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा कि हम इसको परफेक्ट स्क्वायर बना दूं। इसे परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए थोड़ा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। तो हम क्या कर सकते हैं कि अगर हम इसे रूट थ्री को हम रूट थ्री है, रूट थ्री को हम ब्रेक कर सकते हैं। तो रूट थ्री को हम ब्रेक करेंगे तो क्या लिख सकते हैं, अगर इसको हम ब्रेक करेंगे, रूट थ्री को हम ब्रेक करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा। रूट थ्री को ब्रेक करने के लिए थोड़ा सा आपको सोचना पड़ेगा कि रूट थ्री को हम कैसे ब्रेक करेंगे। ओके, हम्म, तो आइए इसको हम लोग कैसे ब्रेक करेंगे हम लोग देखते हैं कि ये परफेक्ट स्क्वायर में कैसे कन्वर्ट होगा। ओके, तो अगर हम लोग ये देखते हैं कि x square minus root three plus one in bracket close x plus two plus root three upon two equal to minus root three plus two plus root three upon two हो गया है। तो इसको अगर हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग रीअरेंजमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर रीअरेंजमेंट क्या कर सकते हैं कि ऊपर नीचे टू का मल्टीप्लाई या डिवाइड कर देते हैं, या तो ये भी कर सकते हैं, या तो हम ये कर सकते हैं कि ए वाला जो टर्म है ना, four plus two root under three upon four है, इसी को हम डायरेक्ट लिखते हैं। इसको सिंप्लीफाई करने की कोई जरूरत नहीं है। हम डायरेक्ट इस टर्म को अगर लिखते हैं तो हमारे सिंप्लीफाई करने की कोई जरूरत नहीं है। तो हम डायरेक्ट अगर इस टर्म को लिख देते हैं सिंप्लीफाई कर, तो हमारा यहाँ पर एक परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। या तो फिर आपको यहाँ टू का मल्टीप्लाई करिए, डिवाइड करिए, तो यही टर्म आएगा। उससे अच्छा है कि हम इसे सिंप्लीफाई नहीं करेंगे, तो यहाँ पर हम रफ कर देता हूँ। तो ये वाले टर्म को रफ करके हम डायरेक्ट इसको लिखते हैं, इसको रफ करता हूँ और डायरेक्ट हम मिडल टर्म इक्वल टू लिखते हैं। मिडल टर्म इक्वल टू हम डायरेक्ट लिखते हैं कि मिडल term equal to four plus two root three upon four. Okay, अब इसे सिंप्लीफाई नहीं करेंगे हम लोग, सिंप्लीफाई करने की कोई जरूरत नहीं है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट इसको L H S R H S में ऐड कर लेंगे। तो हमारे पास आया x square minus root three plus one x plus four plus two root three upon four equal to minus root three plus four plus two root three upon four. Okay, अब देखिए, तो अब हम क्या कर सकते हैं, this imply x square minus root three plus one x plus, अब हम इस फोर को क्या लिख सकते हैं, फोर को थोड़ा ब्रेक करेंगे तो हम फोर को लिख सकते हैं रूट थ्री का स्क्वायर और प्लस रूट वन का स्क्वायर लिखेंगे, वन यहाँ रूट वन यहाँ लिखेंगे रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। ओके, तो रूट थ्री का स्क्वायर क्या, फोर का हम ब्रेक कर रहे हैं तो रूट थ्री का स्क्वायर कितना होता है थ्री, और प्लस वन का स्क्वायर कितना होता है वन, तो थ्री प्लस वन कितना होगा फोर, और plus two root three upon four equal to, इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, इसके डिनोमिनेटर में वन है तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस फोर रूट थ्री और प्लस फोर और plus two root two root three upon four. Okay, अब देखिए ए हमारा क्या बन गया, ए हमारा बन गया a square plus b square plus two a b, two into root three into one, one नहीं यहाँ लिखे हैं तो a square plus b square plus two a b. Okay, तो हम इसको बोल सकते हैं ए, ए प्लस बी का ब्रैकेट स्क्वायर बोल सकते हैं। तो यहाँ इंटू वन लिखना है तो वन भी लिख लीजिए, टू ए बी हो गया। तो this imply x square minus root three plus one x plus root three plus one upon क्या, क्या बोल सकते हैं टू का ब्रैकेट स्क्वायर इक्वल टू, इसको हमने लिख दिया a square plus b square plus two a b, तो root three plus one upon two का, अब फोर का, फोर को हम क्या लिख सकते हैं टू का ब्रैकेट स्क्वायर। ओके, तो root three plus one upon two का ब्रैकेट स्क्वायर इक्वल टू, इसको सिंप्लीफाई कर लिया तो हमारे पास आया four minus two root three upon four, यहां से सिंप्लीफाई कर लिया, ये कितना है माइनस हो गया तो माइनस फोर रूट थ्री, और यहाँ पर क्या है टू रूट थ्री, तो minus four minus two root three upon four. Okay, अब देखिए अब क्या कर सकते हैं, this imply अब हमारे पास क्या हुआ, a square plus two a b plus b square, तो यहाँ टू का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, टू से डिवाइड कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ हो गया x square minus two minus two in bracket root three plus one upon two into x plus root three plus one upon two का bracket square equal to four minus two root three upon four. तो हमारा ए बन गया ए माइनस बी का bracket square. Okay, a square minus two a b plus b square equal to this number. तो हम इसको लिख सकते हैं this imply x minus root three plus one upon two का bracket square equal to four minus two root three upon four. तो यहाँ तक मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, यहाँ तक पहले आप नोट कर लीजिए, इसके बाद मैं इधर के टर्म को रफ करूँगा। ओके, तो इधर मैं रफ करता हूं। तो हम क्या लिख सकते हैं कि x इक्वल टू या this imply this imply x minus root three plus one upon two का bracket square x minus root three plus one upon two का ब्रैकेट स्क्वायर इक्वल टू ये क्या है four minus two root three upon four. तो क्या इसको भी हम उसके फॉर्म में लिख सकते हैं? किसके फॉर्म में? रूट थ्री, इसका भी परफेक्ट, परफेक्ट स्क्वायर हम बना सकते हैं। जैसे इसका हमने परफेक्ट स्क्वायर बनाया था तो इसको भी माइनस के टर्म में परफेक्ट स्क्वायर बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं आप देखिए, मैं बना रहा हूं। फोर को हम लिख सकते हैं रूट थ्री का स्क्वायर आप प्लस रूट वन का स्क्वायर, नहीं सिर्फ, सिर्फ वन का square minus two root three upon four. तो क्या बन गया, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री अब प्लस वन फोर हो गया। फोर को मैंने ऐसे अरेंज कर दिया, माइनस टू ए बी, तो माइनस टू ए, ए के जगह रूट थ्री इंटू बी कर लीजिए, बी के जगह वन लिख दिया मैंने, इंटू वन हो गया। ओके, तो यहां पर हम लिख सकते हैं this imply x minus root three plus one upon two का ब्रैकेट स्क्वायर इक्वल टू, इसको भी लिख सकते हैं रूट थ्री माइनस वन का वन अपॉन टू का ब्रैकेट स्क्वायर, ये भी आपका परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट हो गया। अब देखिए, अब ये रूट ये रूट हटेगा तो ये अंडर रूट में कन्वर्ट होगा, यहाँ से रूट हटाएँगे, यहाँ से स्क्वायर हटाएँगे तो ये किसमें कन्वर्ट होगा, अंडर रूट में कन्वर्ट होगा। तो this imply, this imply x minus root three plus one upon two equal to plus minus root under root three minus one upon two का bracket square. Okay, तो हमारे पास आया हियर, इसे रफ करता हूं, तो रफ करने के बाद हमारे पास आया कि this imply x equal to a minus sign है और a minus sign L H S से आर एच एस में जाएगा तो साइन कन्वर्ट हो जाएगा, तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस में। तो ये आपका हो गया root three plus one upon two plus minus, अब देखिए ये रूट से नंबर निकलेगा, ये परफेक्ट स्क्वायर है तो plus minus root three minus one upon two. तो यहाँ पर हम दो केस लेंगे, एक पॉजिटिव के लिए एक निगेटिव के लिए। तो केस नंबर वन, केस वन के लिए सॉल्व कर रहा है, तो टेकिंग पॉजिटिव साइन, तो root a there therefore x equal to root three plus one upon two अब plus root three minus one upon two. तो देयरफॉर x equal to, दोनों का डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, तो हम न्यूमरेटर को ऐड कर लेंगे, तो थ्री प्लस वन अब plus three minus one upon two, a minus a minus plus cancel, तो therefore x equal to two root three upon two means कितना, रूट थ्री, टू से टू कैंसिल, तो x इक्वल टू कितना आया, रूट थ्री। तो हमारे पास केस टू के लिए सॉल्व करेंगे, केस टू के लिए कितना आया, केस टू में क्या लेंगे, पॉजिटिव साइन लेंगे। केस टू के केस में क्या लेंगे, सॉरी केस वन में पॉजिटिव लिए तो केस टू में क्या लेंगे, negative sign, taking negative sign, तो then therefore x equal to root three plus one upon two minus root three minus one upon two. Okay, तो therefore x equal to root three plus one minus in bracket root three minus one upon two. यहां तक तो आपको कोई समझने में प्रॉब्लम नहीं हुआ होगा। अब ये माइनस साइन है, ब्रैकेट से पहले क्या है, माइनस साइन है। अगर हम ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो साइन क्या हो जाए, inside in bracket change in sign, तो therefore x equal to root three plus one minus root three plus one upon two. तो रूट थ्री से प्लस के रूट थ्री माइनस के रूट थ्री क्या होगा, कैंसल आउट हो गया। तो therefore x equal to one plus one two upon two equal to one. तो आपका x के लिए सोल्यूशन है x equal to, therefore x equal to कितना, रूट थ्री कॉमा वन। ये आपका x का सोल्यूशन आया कि x equal to root three comma one. तो इस तरह से हमने आपको दो क्वेश्चन एक्सप्लेन किया कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड से। तो ये आप दो क्वेश्चन को अच्छे तरीका से आप सॉल्व करेंगे।
इसमें कुछ डाउट होगा तो आप मुझसे पूछ सकते हैं और मुझसे क्या बोल सकते हैं कि जो भी कुछ डाउट होगा मुझे पर्सनली व्हाट्सअप कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना, हम आपको कुछ होमवर्क भी देने वाले हैं, तो इसी से रिलेटेड आइए कुछ होमवर्क आपको दे रहा हूं, आप सॉल्व करके घर से लेकर आएंगे। ओके, तो मैं इसे रफ करता हूं और ये होमवर्क में लिखता हूं कि आप घर से सॉल्व करके लाएंगे। तो ये अच्छे नोट अपने फेयर नोटबुक में अच्छे तरीका से इसे लिख लीजिएगा। बहुत सारे ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो, तो इसके बाद हम लोग आते हैं, होमवर्क लिखता हूं आपको। तीन क्वेश्चन मैं होमवर्क में आपको देने वाला हूं, आप सॉल्व करके लाएंगे। तो क्वेश्चन यही है, solve, solve the, solve the following quadratic equation by complete, completing the square method. Question number one है कि question number two x square, two x square minus seven x minus seven x plus three equal to zero. Question number two है टू एक्स स्क्वायर plus x minus four minus four equal to zero. और क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि four x square plus four root three x और plus three equal to zero. ये आपको क्वेश्चन है होमवर्क। तो इस तरह से आपको, आपके पास मैंने थ्री क्वेश्चन दिए हैं, जो थ्री क्वेश्चन आप घर से होमवर्क करके लाएंगे। और इस क्वेश्चन में अगर कुछ डाउट होगा तो आप मुझको पर्सनली या मैथ होमवर्क ग्रुप में बनाया हूं, उस होमवर्क ग्रुप में आप सेंड कर सकते हैं, सर ये क्वेश्चन डाउट है। तो प्रीवियस वीडियो में भी मैंने आपको चार पांच क्वेश्चन दिए हैं, तो उसको भी आप मुझे प्रीवियसली क्या बोल सकते हैं, नहीं सॉल्व होगा तो मुझसे बोल सकते हैं। ओके, तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इससे रिलेटेड और सारे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ओके बाय, थैंक यू। मैं आज यहीं पर इस लेक्चर को एंड करता हूं। ओके।